मकर राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, सच्चाई सुनकर कलेजा हाथ में आ जाएगा, ऐसा गुप्त खबर लेकर आया हूं जो आपकी रातों की नींद और दिन का चैन उड़ा देगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि अब आपका जीवन बदलने वाला है और आज का यह वीडियो आप सभी के लिए रामबाण साबित होने वाला है। इस वीडियो को आज शुरू से लेकर अंत तक सारे काम छोड़कर देखना, क्योंकि इस वीडियो के द्वारा आप सभी को ऐसी जानकारी प्राप्त होने वाली है जो आपकी आंखें खोलकर रख देगी। आपको सारी सच्चाई पता आज चल जाएगा कि आप सभी के जीवन में क्या चल रहा है और क्या अब होने वाला है। जी हां दोस्तों, ऐसा सच्चाई पूरे YouTube पर आपको कोई नहीं बताया जो हम आपको बताने वाले हैं। बस आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि ऐसा वीडियो बार बार नहीं बनता है। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी की सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, वीडियो को सर्वप्रथम एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, आपकी पूरे परिवार को प्राप्त होगा। जी हां दोस्तों, चलिए आज के महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम को प्रारंभ करते हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आपसे जो लोग भी दोस्ती करते हैं उनका आपसे स्वार्थ के लिए ही दोस्ती करते हैं, जबकि आप किसी से भी एक बार दोस्ती करते हैं तो आप उन्हें पूरा दिल से निभाते हैं, वह भी निस्वार्थ भावना के साथ करते हैं। आपके भोलेपन का लोग बड़ा ही बुरी तरह से फायदा उठाते हैं। प्यारे दोस्तों, आप ना चाहते हुए भी लोगों के ऊपर बहुत ही जल्दी विश्वास कर लेते हैं। झूठी झूठी कहानियों पर आपको विश्वास हो जाता है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका दिल बहुत ही ज्यादा नरम है, आपके अंदर दया की भावना बहुत ही अधिक है। इस चीज का लोग बड़ा ही बुरी तरह से फायदा उठा चुके हैं। प्यारे दोस्तों, अब तो आपको डर लगने लगा है कि जब भी आप किसी से प्रेम करते हैं, किसी पर विश्वास करते हैं, तो वह आपको अक्सर करके धोखा देता है। इन बातों का डर आपके मन में बैठ चुका है, इसलिए आप किसी के ऊपर अब विश्वास नहीं करते हैं। आपके अंदर बहुत बड़े-बड़े बदलाव हो चुके हैं। प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में बहुत ही ज्यादा संघर्ष रहता है। आप छोटी-छोटी चीज के लिए अपने जीवन में बहुत ही ज्यादा तड़प है, बहुत ही ज्यादा तरस है। आपके छोटे से उम्र में ही बड़ी-बड़ी जिम्मेदारियां अपने निभाई हैं। शायद ही कोई इतना बड़ी जिम्मेदारियां निभा सकता था जो आपने करके दिखाया है। वह हर किसी के बस की बात नहीं है प्यारे दोस्तों। लेकिन कहते हैं ना, भगवान के घर देर होता है, अंधे नहीं, और इसके साथ कोई नहीं होता, उसके साथ भगवान होते हैं।
प्यारे दोस्तों, आप अपने जीवन में कितना भी परेशान हो, कितना भी दुखी हो, चाहे कितना भी खुश हो, लेकिन आप भगवान पर हमेशा विश्वास बनाए रखते हैं। भगवान के ऊपर जो आपका विश्वास है वही आपको आगे लेकर जाता है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि आपके जीवन में एक समय इतना बड़ा आया था कि आपको भगवान से भी विश्वास उठने लगा था। आप भगवान से बहुत ही ज्यादा नाराज हो गए थे और बहुत ही ज्यादा खुद को कोसने लगे थे और अपने नसीब को ही दोषी ठहरने लगे थे। लेकिन प्यारे दोस्तों, कहते हैं भगवान के घर देर है, लेकिन अ नहीं तो प्यारे दोस्तों, अब आपके जीवन में जो अंधेरा है वह अब रोशनी में बदल जाएगा। अब आपका जीवन इतना ज्यादा चमकेगी जैसे चांद सूरज चमकते हैं। प्यारे दोस्तों, आप सूर्य के जैसे चमकेंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, जिस प्रकार सूर्य यदि काफी तेज चमकता है और उनसे लोग काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं, लोग अपना ही रास्ता बदलने लगते हैं। प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसे ही आप चमकने वाले हैं जो आपके दुश्मन हैं, जो आपसे जलने वाले हैं, वह अब आपके सामने पास होकर अपना रास्ता बदल देंगे। अब तक दुश्मनों ने आपको परेशान बहुत ही किया था, लेकिन हम उनका एक भी नहीं चलने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसा समय आपके जीवन में आ रहा है। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें, आपने बहुत ही धोखे खाए हैं अपने जीवन में। अपनों से ही प्यारे दोस्तों कहने की तो करीबी रिश्तेदार अपने ही होते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर सब एक दूसरे से जलते हैं। आपसे और आपके परिवार से लोग बहुत ही ज्यादा कंपटीशन करते हैं, लेकिन वह हमेशा आपके और आपके परिवार से पीछे ही रह जाते हैं। प्यारे दोस्तों, हमेशा लोगों की नजर आपके घर परिवार पर बनी रहती है। लोगों को नहीं पता है कि आपके जीवन में भी परेशानियां होती हैं। प्यारे दोस्तों, और आप तो अपने जीवन में इतना ज्यादा किसी दो ऐसे व्यक्ति से दुख मिला है जिन पर आपको सबसे ज्यादा भरोसा था, आपको कहीं का उसे व्यक्ति ने नहीं छोड़ा था। जी हां प्यारे दोस्तों, आप अकेले बैठकर खूब रोए हैं, लेकिन कोई भी आपके पास आंसू पूछने वाला नहीं था। प्यारे दोस्तों, आप अपने जीवन में एक समय ऐसा आया था जिनमें आप खुद को बहुत ही ज्यादा अकेला महसूस करने लगे थे। कोई आपके साथ ही नहीं था। आप अपने जीवन को ही खत्म करने का विचार बना लिया था। प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसा समय आपके जीवन में आया था। प्यारे दोस्तों, आप जैसा व्यक्ति बहुत ही महान व्यक्ति है जो इतना दुख सहने के बाद भी अपने चेहरे पर मुस्कान रखना है। प्यारे दोस्तों, कोई समझ ही नहीं सकता है कि आपके दिल में कितना छुपा हुआ दर्द है। यहां तक कि आपके अपने भी आप अपने जीवन की परेशानियों को किसी से साझा करने की नहीं सोचते हैं, क्योंकि आपको पता है आज नहीं तो कल यह व्यक्ति उन बातों के लिए आपको खरी खोटी सुनाइए। आप अपने दिल के बातों को खुलकर कभी किसी के पास नहीं रख पाते हैं। प्यारे दोस्तों, आपका जीवन कुछ ऐसा रहा है, लेकिन अब जो होने वाला है वह बहुत ही बड़ा चमत्कार के समान होने वाला है। क्योंकि दोस्त, आप सभी को बता दें, चार दिनों के अंदर बुध और शुक्र ग्रह नजदीक आएंगे।
इसके वजह से आपके जीवन में इनका खास प्रभाव पड़ेगा और यह घटना पूरे 10 साल बाद होने वाली है, जिसके चलते आपके जीवन की परेशानियां छूमंतर हो जाएंगी। आपको अपने जीवन में कई सारे शुभ परिणाम मिलेंगे जिनके बारे में आपको पता चलने वाला है। कुछ तो आपका किस्मत आप चमक जाएगा, क्योंकि बुध और शुक्र ग्रह का नजदीक आना आपके लिए बेहद सकारात्मक परिणाम देने वाला है, जिसका अब तक आपको अंदाजा नहीं है। लेकिन प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी भगवान श्री हरि विष्णु माता लक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को प्यारा सा एक लाइक जरूर करें। साथ ही आप अपने सच्चे मन हृदय भावना के साथ कमेंट बॉक्स में ओम वासुदेवाय नमः, ओम लक्ष्मी नारायण नमः जरूर लिखिए। प्यारे दोस्तों, कभी भी आपको अन्य धन्य खुशियों की कमी नहीं होगी। आपकी हर एक अधूरी इच्छाएं पूरी होंगी, तो आप जरूर लिखिए। प्यारे दोस्तों, आपको ऐसी बड़ी खुशी मिलने वाली है जिस प्रकार आपकी आंखों से आंसू नहीं रुकेंगे। वह कौन सी खुशी है, इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, जो लोग मां बाप बनना चाहते थे, जिनकी इच्छा अब तक अधूरी है और इसके वजह से आपको लोगों के बहुत ही ज्यादा ताने सुनने को मिलते हैं, तो ऐसे में प्यारे दोस्तों, आपकी यह इच्छा पूरी होगी और आपकी खुशी का काना नहीं रहेगा। आपके आंखों से आंसू आ जाएंगे जब यह खुशी आपको प्राप्त होगी, क्योंकि इस दुनिया में मां बाप बनना बहुत ही ज्यादा खुशी की बात होती है। इसका एक अलग ही अनुभव होता है। प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में पैसों से जुड़ी हमेशा समस्या बनी रहती है। आप अपना जीवन गरीबी में बहुत बिताए हैं। आप पैसों के अभाव में कई सारे सपने को ही छोड़ दिए हैं। आपकी बहुत बड़ी बड़ी इच्छाएं हैं, काफी ख्वाहिशें हैं। आप शांत शौकत की वस्तुओं को खरीदना चाहते हैं, लेकिन आपके पास पैसा ना होने के कारण आप कुछ नहीं कर पाते हैं। प्यारे दोस्तों, आप अपने जीवन में कई सारे समझौते किए हैं। आप जैसा व्यक्ति बहुत ही महान व्यक्ति है। प्यारे दोस्तों, जो हर एक परिस्थितियों में ढालना जानता है, लेकिन फिर भी लोग आपको नहीं समझते हैं, इससे आप दुखी होते हैं। लोग आप में ही दोष निकलते हैं, तो आप सभी को बता दें, आप कुछ समझना हर एक व्यक्ति के बस की बात नहीं है। जो आपको समझ गया प्यारे दोस्तों, उनका जीवन धन्य हो गया। आप जैसा व्यक्ति किसी के जीवन में होगा तो उसका जीवन तो स्वर्ग से भी सुंदर हो जाना है। कलयुग के आप ऐसे व्यक्ति साबित होंगे जो एक मिसाल कायम कर सकता है दोस्ती पर। जी हां प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, इसके साथ आपको बता दें, बुध और शुक्र ग्रह का नजदीक आना आपके जीवन में कई सारी चीजों को पास लेकर आ रहा है। जी हां प्यारे दोस्तों, जिसे अब तक आप अनजान हैं।
प्यारे दोस्तों, आपका यह जो समय है वह अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। आपको ऐसे में कुछ ऐसी सावधानियां हैं जो आपको ध्यान में रखनी होगी और कुछ ऐसी गलती है जो करने से बिल्कुल बचना चाहिए, नहीं तो आपका यह शुभ समय अशुभ समय में भी बदलने में देर नहीं लगेगा। प्यारे दोस्तों, इसके साथ लिए जानते हैं कि आपका यह समय कैसा रहने वाला है। जैसे कि आपका प्रेम जीवन में, पारिवारिक जीवन में नौकरी करने वाले लोगों को इस समय कौन से बेहतरीन परिणाम मिलने वाले हैं। साथ ही आपको यह भी बताने वाले हैं प्यारे दोस्तों, धन संबंधी मामलों में आपका यह समय कैसा रहने वाला है। बिजनेस, नौकरी पेशा लोगों के लिए, व्यापारियों के लिए, कारोबारी के लिए, बेरोजगार लोगों के लिए एवं अन्य सभी क्षेत्रों में आपके जीवन से जुड़ी पूरी जानकारी देने वाले हैं, जो कि आपका ग्रह गोचर पर आधारित है, जो आपके जीवन में 100% होने वाली है। प्यारे दोस्तों, अब तैयार हो जाइए नए साल से पहले जश्न मनाने के लिए, क्योंकि यह समय ही आपके जीवन का खुशियों वाला समय है। अब आपसे जलने वाले जलकर मर जाएंगे, दुश्मनों के रातों की नींद उड़ जाएंगे। जो लोग बुरा बोलते हैं अब वह अच्छी बातें करने वाले हैं। आपका जीवन इस प्रकार से पलटने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपके लिए यह समय बहुत ही लाभकारी साबित होने वाला है, क्योंकि आपके धन और बड़ी से आप बड़ा लाभ कमाने वाले हैं। इस समय आपको आसमान लाभ होने वाला है, जहां से आपको उम्मीद नहीं थी या फिर जहां से अपने उम्मीद छोड़ दी थी कि आपको वहां से कोई लाभ होगा, उसे जगह से भी अब आपको लाभ मिलने वाला है। आपको इस समय लोग देखकर काफी ज्यादा इंप्रेस होंगे, जो कहे तो आकर्षित होंगे। आपके आय के नए स्रोत खुलने वाले हैं। आपको धन की अधिक प्राप्ति होगी, जिसके चलते आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को मिलेगा। वहीं इस दौरान आप प्रोफेशनल लाइफ में तरक्की हासिल करने में कामयाब रहेंगे। आपको धन कमाने के बहुत अच्छे अवसर मिलेंगे। समाज में आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, सम्मान में वृद्धि होगी। साथ इस समय कारोबारी को फंसा हुआ धन भी मिलेगा। आप व्यापारी हैं तो उसे मामले में यह समय शुभ फलदायक सिद्ध होगा। आपकी कुंडली में जो ग्रहण की स्थिति बनी है वह इनकम और स्थान पर बहुत ही गहरा प्रभाव डालेगी। आपके आय में जबरदस्त बढ़ोतरी होती नजर आएगी। आपको पैसे कमाने के कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, बस आपको उन ऑप्शन को सोच विचार करके चुनना होगा ताकि अब अच्छा पैसा कमा सके। प्यारे दोस्तों, करियर में उन्नति हासिल होगी। इस वक्त आप यदि कुछ बड़ा करना चाहते हैं, जैसे कि यदि आप नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अगर आप शेयर बाजार, सट्टा मार्केट में या लॉटरी में पैसा निवेश करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आप अच्छा धन कमा सकेंगे। इस समय आपके विरोधी आपको देखकर स्वस्थ हो जाएंगे। यदि आप बिजनेसमैन हैं तो आपके अगल-बगल के लोग काफी आश्चर्य में पड़ेंगे, क्योंकि आपको काम कारोबार में शानदार सफलता प्राप्त होगी। आप इस समय कोई नई उपलब्धि हासिल कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आपका आत्मविश्वास में वृद्धि होने वाली है। वही इस समय नौकरी पेशा जातकों के लिए यह समय काफी शानदार साबित हो सकता है, क्योंकि आपको पदोन्नति मिल सकती है, या फिर यदि आप सरकारी नौकरी करते हैं तो आपको मनचाही जगह पर ट्रांसफर हो सकती है, जिसकी वजह से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगी। यदि आप या आपके घर परिवार का कोई सदस्य सरकारी नौकरी करता है तो उनकी रिटायरमेंट की खुशी भी आपको मिल सकती है। प्यारे दोस्तों, जो लोग पुरानी नौकरी को छोड़कर नई नौकरी करना चाहते हैं तो उन्हें नए अवसर पर काफी सोच विचार करना होगा। ऐसा ना हो कि और अधिक अच्छे के चक्कर में आप श्रेष्ठ चीज छोड़ जाएं। व्यापारियों को काफी अच्छे ऑर्डर मिल सकते हैं, जिससे अच्छा धन लाभ होगा। कोई बड़ा ऑर्डर आपको पूरा करना पड़ सकता है, जिसके वजह से आप थोड़ा दबाव महसूस कर सकते हैं। आपकी मेहनत का आपको पूरा परिणाम मिलेगा, भाग्य का साथ मिलेगा, जिस झिके चलते आपको हर एक क्षेत्र में सफलता हासिल होगी। प्यारे दोस्तों, आप यदि खुद पर विश्वास रखेंगे तो हर चीज को आप आसानी से कर कर दिखा पाएंगे। बड़े से बड़े चुनौतियां भी आपके सामने घुटने टेक लेंगे। प्यारे दोस्तों, बस आपको यह ध्यान रखना है कि किसी भी मामलों में बाहरी व्यक्ति के बातों में ना आए, क्योंकि बाहरी व्यक्ति आपको आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकते हैं। आप गलत सलाह दे सकते हैं। जरूरतमंद की सहायता करने में पीछे ना हटे, क्योंकि उनका आशीर्वाद आपके प्यारे दोस्तों, वहीं इस समय आपको करियर के क्षेत्र में आपको ही परिश्रम का फल मिलने वाला है। जी हां, जॉब ने बॉस के सहयोग से कोई महत्वपूर्ण काम आपके पूरे होते नजर आएंगे। जोनल सरकारी नौकरी करते हैं, उन लोगों को प्रमोशन मिलने की संभावना नजर आ रही है, इसलिए आप अपने कार्यों के प्रति लापरवाही ना बरते। हर एक जिम्मेदारी को बहुत अच्छे से निभाया, इससे ना ही सिर्फ आपको प्रमोशन मिलेगा, साथ ही आपका लुक बहुत ही तारीफें भी करेंगे। प्यारे दोस्तों, वहीं देखा जाए जो लोग खिलाड़ी हैं तो ऐसे में उन लोगों का समय अच्छा रहने वाला है। प्रतियोगिता परीक्षा में जो विद्यार्थी भाग दिए हैं उन लोगों के पेपर काफी अच्छे जाने वाले हैं। प्रतियोगिता यह इंटरव्यू के माध्यम से रोजगार की तलाश में यदि आप हैं तो आपको शीघ्र ही कोई खुशखबरी मिल सकती है। वहीं प्यारे दोस्तों, देखा जाए तो आपके पर्सनल लाइफ के लिए भी यह समय काफी अनुकूल चल रहा है। करियर में विशेष उन्नति आपके सामने ही होगी, जिसके चलते आप बहुत खुश होंगे। कुष्ठ वरिष्ठ और प्रभावशाली और से आपकी पहचान बनेगी। उनके संपर्क में आकर और इस दौरान आ आपके नए संपर्क भी बनने वाले हैं। जब संपर्क भविष्य में आपको बहुत अच्छा लाभ दिला सकते हैं। आय के नए नए साधन मिलने से आपकी आर्थिक स्थितियों में सुधार नजर आएगा।
प्यारे दोस्तों, इंटरव्यू में आपको नौकरी मिलने का जो प्रयास सफल होगा, उसका परिणाम आपको जल्दी मिलेगा, वह भी आपके पच नहीं मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आप अपने धन, ऐश्वर्य आदि ने संपन्न खुद को पाएंगे। कार्यक्षेत्र में लगे लोगों को इस दौरान किसी बड़े कामयाबी की प्राप्ति होगी, जिसके चलते आप बहुत प्रसन्न होंगे। करियर और नौकरी को लेकर नए लक्ष्य आप तय कर सकते हैं और उन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए खूब मेहनत करते नजर आएंगे। दोस्त, विद्यार्थियों को अच्छे कोचिंग में एडमिशन लेने का अवसर मिल सकता है। जो विद्यार्थी अपना घर छोड़कर दूसरे शहर जाकर शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं कि उनका यह सपना पूरा होगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, ध्यान दें कि आपको वहां मौज मस्ती नहीं बल्कि पढ़ाई लिखाई के लिए ही भेजा जा रहा है। यह बात आपको अपने दिमाग में बैठाना होगा। यह तो समय रहने वाला है। इन्हें मैं आपको बता दें कि आप उत्साह और उमंग से लबरेज रहने वाले हैं। करियर में नई नौकरी के प्रस्ताव प्रव का सुनहरा अवसर आपको प्राप्त होगा। जो लोग तकनीक, इंजीनियरिंग और मैकेनिज्म से जुड़े स्टूडेंट्स को अचानक से विदेश जाकर पढ़ाई करने का अवसर मिल सकता है। जी हां, आपने बिल्कुल ही सही सुना। यह समय आपको जो भी उम्मीदें हैं अपने कार्य से या किसी अन्य व्यक्ति से, तो आपकी हर उम्मीदें पूरी होंगी। जी हां, आपके पहले दिनों के किए गए परिश्रम का फल अब आपको मिलेगा, जिनमें आप खुद को हारा हुआ महसूस कर रहे थे। तो प्यारे दोस्तों, अब दोबारा से आप वहां से जीतते हुए खुद को पाएंगे। प्यारे दोस्तों, बिजनेस में यदि आप अच्छा मुनाफा कमाना चाहते हैं तो आपको अब नए तरीके का कुछ खास करने की कोशिश करनी चाहिए। जी हां, क्योंकि प्यारे दोस्तों, अब वह जमाना बदल गया है, तो आप उसके हिसाब से अपने बिजनेस में कुछ नए चीजों को जोड़ना चाहिए। प्यारे दोस्तों, वहीं आपको बता दें कि सामाजिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को उनके विरोधियों के द्वारा उन्हें कोई परेशानी दी जा सकती है। कुछ लोग आपकी पीठ पीछे बुराई भी करेंगे और यह बातें आपको किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा पता चलेगी। ऐसे में आप ऐसे लोगों की बातों का ध्यान ना दें जो लोग आपके पीठ पीछे बुराई ना करते हैं। प्यारे दोस्तों, वही आपको बता दें जो समय रहने वाला है, जो लोग बेरोजगार हैं उनके रोजगार की प्राप्ति के आसार नजर आ रहे हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, यह समय है, इनमें आप कई सारे मामलों में एक से बड़े एक खुशखबरी देखते हुए आएंगे। प्यारे दोस्तों, यह समय आपके लिए कुछ खास काफी ज्यादा शानदार साबित हो सकता है। प्यारे दोस्तों, यह जो समय रहने वाला है, इनमें जो लोग सरकारी नौकरी करते हैं उन लोगों के ऊपर काम की अधिकता रहेगी। कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है जिसके चलते आप थोड़ा तनाव में आ सकते हैं। यदि आप किसी जमीन जायजा की खरीदारी करने के इच्छुक हैं आपका सपना है तो आपको यह सपना साकार होता नजर आएगा। वह अचानक से आप किसी मूल्यवान वस्तु की खरीदारी करेंगे, जैसे कि नया वाहन, नया दुकान, मकान, घर, जमीन, जायदाद, यह कोई मूल्यवान वस्तु घर की सुख सुविधाओं के लिए या सोने चांदी जैसी चीजों का खरीदारी कर सकते हैं। दिन खरीदारी का लंबे समय से आपने इंतजार किया था। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आपको बता दें, आपके मन की कोई बड़ी इच्छा अचानक से पूरी होती नजर आई कि जिसे देखकर आपको काफी खुश होगा और आप काफी भगवान का शुक्रिया दावे करने वाले हैं। वहीं आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सचेत रहने की आवश्यकता है। इसी के साथ हम बात करने वाले हैं एक ऐसे अद्भुत समय के बारे में जहां भगवान ने आपकी सारी गलतियों को माफ कर दिया है। हां दोस्तों, वो भगवान कोई और नहीं बल्कि माता लक्ष्मी, भोलेनाथ और बजरंग बली हैं, जिनकी कृपा अब आप पर बरसने वाली है। आज शाम छह बजकर बीस मिनट के बाद से आपके ग्रहों का गोचर ऐसा बदलेगा कि आपके जीवन में चमत्कार होना शुरू हो जाएंगे। इसीलिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखें, क्योंकि इसमें आपके जीवन के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी छिपी हुई है। अगर आप इस जानकारी से लाभान्वित होना चाहते हैं तो तुरंत इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। देखिए दोस्तों, जब भगवान अपनी कृपा बरसाने लगते हैं तो हमारे जीवन में जो भी गलतियां हमने की हैं वो सब माफ हो जाती हैं। यह समय आपके लिए ऐसा ही है। माता लक्ष्मी जो धन की देवी हैं, उनकी कृपा से आपके जीवन में पैसों की कमी कभी महसूस नहीं होगी। आपने जो भी गलतियां आर्थिक मामलों में की हों वो सब अब सुधरने वाली हैं। लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर में खुशियों की बौछार होगी। बस एक बात का ध्यान रखें, अब आपको अपनी पुरानी गलतियों को दोहराना नहीं है। अक्सर हम पैसे के मामलों में जल्दबाजी या गलत फैसले ले लेते हैं, लेकिन अब आपको धैर्य से काम लेना है। जल्दबाजी और लालच से दूर रहना होगा, तभी लक्ष्मी जी की कृपा निरंतर बनी रहेगी। अब बात करते हैं भोलेनाथ की। शिव जी का आशीर्वाद इस समय आपके जीवन में ऐसा प्रभाव डालने वाला है कि सभी बाधाएं खुद ब खुद हट जाएंगी। भगवान शिव को तो सर्वनाशक के रूप में जाना जाता है, वो हर प्रकार के कष्ट को समाप्त कर देते हैं। आपने जो भी गलती की होगी, चाहे वो कर्मों में हो या किसी संबंध में, भोलेनाथ ने आपको क्षमा कर दिया है। लेकिन आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है, और वो ये कि अब आपको अपने कर्मों में ईमानदारी रखनी होगी। भोलेनाथ को सच्चाई और शुद्ध मन से की गई भक्ति बेहद प्रिय है, इसलिए अब आपको हर कर्म में शुद्धता लानी होगी, तभी शिव जी की कृपा बनी रहेगी और आपके जीवन में सुख समृद्धि बढ़ेगी।
अब बजरंग बली की बात करते हैं, जिनकी ताकत और साहस आपको इस समय बहुत बड़ी प्रेरणा देने वाले हैं। बजरंग बली के आशीर्वाद से अब आपको किसी भी प्रकार का डर या असुरक्षा महसूस नहीं होगी। आप जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें सफलता आपके कदम चूमेगी। लेकिन हनुमान जी की एक बहुत बड़ी सीख है कि अहंकार से बचें। आपने अगर अपने जीवन में कभी किसी के साथ अहंकार या क्रोध में गलती की है तो अब उसका पछतावा करना जरूरी है। बजरंग बली की कृपा से आपको इस गलती से सीखने का मौका मिला है। अब आपको विनम्रता और सहनशीलता के साथ आगे बढ़ना होगा। यही वो गुण हैं जो बजरंग बली के आशीर्वाद को और मजबूत करेंगे और आपके जीवन में नया साहस और ऊर्जा लाएंगे। आज शाम 6:20 के बाद जो ग्रह गोचर बदलने वाले हैं वो आपके जीवन में बड़े परिवर्तन लेकर आएंगे। ये परिवर्तन आपके धन, स्वास्थ्य और रिश्तों में नई ऊर्जा का संचार करेंगे। लक्ष्मी जी की कृपा से आपके व्यवसाय में लाभ होगा, भोलेनाथ की कृपा से आपके सारे कष्ट समाप्त होंगे और बजरंग बली की कृपा से आप हर चुनौती का सामना साहस के साथ करेंगे। बस अब आपको ध्यान रखना है कि आप अपनी पुरानी गलतियों को दोबारा न दोहराएं, जैसे कि पैसे के मामलों में जल्दबाजी न करें, संबंधों में ईमानदारी और सच्चाई रखें और कभी भी अहंकार या क्रोध को अपने ऊपर हावी न होने दें। अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो भगवान की कृपा आपके जीवन में चमत्कारिक रूप से बरसेगी। तो दोस्तों, आज का यह समय आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है। आप इस शुभ समय का लाभ उठाएं और भगवान के आशीर्वाद से अपने जीवन को एक नई दिशा दें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा हो तो कृपया इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी, हर हर महादेव और जय बजरंग बली जरूर लिखें। इससे न केवल आपको भगवान की कृपा मिलेगी, बल्कि आप अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव भी महसूस करेंगे। दोस्तों, भगवान ने आपकी सारी गलतियों को क्षमा कर दिया है, लेकिन अब आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने कर्मों को सुधारें और जीवन में नई दिशा की ओर बढ़ें। यह समय आपके जीवन में एक नई शुरुआत का है और भगवान की कृपा से आप हर मुश्किल को पार करेंगे। बस ध्यान रखें, धैर्य और विश्वास के साथ अपने जीवन को आगे बढ़ाएं और भगवान के आशीर्वाद को दिल से स्वीकार करें। आपका भविष्य उज्जवल है और भगवान की शक्ति अब आपके साथ है। इसलिए इस महत्वपूर्ण जानकारी को अपने जीवन में उतारें और आगे बढ़ें। अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। और अगर आप इस आशीर्वाद से लाभ उठाना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हर रोज नई जानकारी पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।